Hello everyone, welcome back to my channel. So आज की इस video में मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही ब्यूटीफुल शर्ट का Design जो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगा है, देख सकते हैं आप स्क्रीन पर। तो ये मैंने पटियाला सूट बनाया है एंड इस शर्ट का Design मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैंने किस तरीके से बनाया है। शलवार की वीडियो ऑलरेडी अपलोड है मेरे चैनल पर, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइज़, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे नेट का फैब्रिक लिया है, ये सीक्वेंस फैब्रिक है एंड बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगा है ये बनने के बाद। सो गाइज़, यहाँ पे मैंने अस्तर लिया है इसका ब्लू कलर का, ये देख सकते हैं इसमें नीचे की तरफ ब्लू कलर का अस्तर लगने के बाद ये कितना ब्यूटीफुल आ रहा है इसका लुक। तो यहाँ पे मैंने दो मीटर लिया है अस्तर का फैब्रिक एंड इसका अरस बड़ा था जो मैंने डेढ़ मीटर की डेढ़ मीटर की नेट ली है अपनी सीक्वेंस फैब्रिक की। तो यहाँ पे मैंने इसे फोर फोल्ड करके रख दिया है गाइज, ये देख सकते हैं। फोर फोल्ड करने के बाद आपको अपनी शर्ट की लेंथ लेनी है। तो यहाँ पे मैं लेंथ लूँगी थर्टी सिक्स इंच की। तो यहाँ पे मैं थर्टी फाइव इंच पे पहले मार्क कर रही हूँ, ये देख सकते हैं, क्योंकि मैंने थर्टी फाइव इंच लेनी है एंड फिर उसके बाद थर्टी सिक्स इंच लूँगी मैं, क्योंकि यहाँ पे एक इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है फोल्ड करने का। उसके बाद आपको तीरे का मार्क करना है सेवन इंचेस पे। सेवन इंचेस पे ही मैंने आमोल का मार्क किया है। मैं अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कर रही हूँ, आप अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग करें। तो यहाँ पे मैंने सेवन इंचेस पे मार्क करने के बाद आपको जहाँ पे विस वेस्ट का मार्किंग करेंगे उस पे मार्क करेंगे। तो जहाँ पे मैं चौदह इंच पे मार्क करूँगी, यहाँ पे मैं अपनी वेस्ट का फोर्थ पार्ट लगाऊंगी मार्किंग का एंड यहाँ पे मैंने इक्कीस इंच पे मार्क किया है। उसके बाद आप चेस्ट का फोर्थ पार्ट लगा लें, यहाँ पे मैं साढ़े नौ इंच पे मार्क करूँगी। उसके बाद वेस्ट का फोर्थ पार्ट लगा लें जो मैं साढ़े आठ इंच पे मार्क करूँगी एंड अपने हिप का मार्क कर लें यहाँ पे टेन इंच पे। इस तरीके से करने के बाद आप सारे पॉइंट को इस तरीके से मिला लें। मिलाने के बाद मैंने यहाँ पे डेढ़ डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है जो हमारा मार्जिन होगा। आमोल पे भी आपको इस तरीके से राउंड शेप दे देनी है। उसके बाद नीचे का पल्ला भी आप ले लें, दस इंच का ले रही हूँ मैं यहाँ। उसके बाद मैंने यहाँ पे इस तरीके से लाइन को ड्रॉ किया है, एक हमारी stitching की होगी एंड एक हमारी cutting की लाइन होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये मैंने शेप दिया है। इसके बाद आपको ऊपर से हाफ इंच का शोल्डर को डाउन करना है, इससे हमारी फिटिंग अच्छी आएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे नीचे की तरफ जो लिया था वो दस इंच का अपना पल्ला लिया था, एक इंच एक्स्ट्रा लिया है मोड़ने का अपने चौक को।
तो अब मैं इस सारे मार्किंग को cutting कर लूँगी।
सो गाइज़, यहाँ पे मैंने अपनी शर्ट को cutting कर लिया है। उसके बाद मैं शोल्डर को इस तरीके से हाफ इंच का कट करूँगी फ्रंट साइड के पार्ट पर। तो एक पार्ट पे आपको करना है, एक पार्ट को इसमें से निकाल देना है। उसके बाद अगेन फोल्ड करना है एंड इसको कट कर लेना है। इससे हमारी फिटिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है एंड ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारी शर्ट में। तो यहाँ पे मैंने इसे कट कर लिया है। उसके बाद मैंने नेट का फैब्रिक लिया है जिसे मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। ये देख सकते हैं कन्नी की साइड है और ये अरज साइड है हमारी। तो मैंने अरस कन्नी की साइड से ही इसे फोल्ड किया है एंड अरस की साइड से इसे इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ। तो ये देख सकते हैं अरस हमारा कितना बड़ा है इसमें। सो गाइज, उसके बाद फोर फोल्ड करने के बाद इसे आप अपने अस्तर के पार्ट को इस तरीके से रखिए। बैक पार्ट के अस्तर के पार्ट को आपको रखना है यहाँ पे, क्योंकि फ्रंट पार्ट पे हमने यहाँ पे गहराई कर रखी है शोल्डर पर, तो इसीलिए आपको फ्रंट पार्ट पे बैक पार्ट रखना है इसका, इसके ऊपर फ्रंट पार्ट नहीं रखना है।
तो गाइज़ यहाँ पे मैंने नेट का फैब्रिक को भी कट कर लिया है, ये देख सकते हैं। उसके बाद मैं इसके अंदर से एक पार्ट को निकाल दूँगी एंड अगेन इसे फोल्ड करके रखूँगी एक पार्ट को। एक पार्ट को जब आप अगेन फोल्ड करेंगे, उसके ऊपर फ्रंट पार्ट का जो अस्तर होगा आपका, उसको उसके ऊपर रखेंगे एंड इसका जो शोल्डर होगा उसे कट कर लेंगे। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं। सो गाइज़ अब मैं इसमें बचे हुए फैब्रिक में से इसकी स्लीव्स को कट करूँगी। तो इसे भी मैंने ये फोर फोल्ड कर लिया है कुछ इस तरीके से। फोर फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम इसे स्लीव्स को कट करेंगे। तो आपको जो चौड़ाई लेनी है अपने आर्म होल से टू इंच एक्स्ट्रा लेनी है। तो सेवन इंचेस का मेरा आर्म होल था, तो यहाँ पे मैंने नाइन इंच की चौड़ाई ली है, इसे फोल्ड किया है नाइन इंच का। उसके बाद इसकी जो लेंथ है वो मैंने ट्वेंटी नाइन इंच ली है क्योंकि मैं इसमें चूड़ी डालूँगी। तो थ्री इंच के ऊपर इस तरीके से मार्क करेंगे। ऊपर से मैं थ्री इंच की गहराई लूँगी अपनी स्लीव्स की। सो गाइज इसकी लेंथ मैंने इसलिए लंबी ली है क्योंकि मैं पूरी स्लीव्स में उसमें जो गैदर्स आते हैं नीचे की तरफ वो लेंगे, वो करेंगे ऐड इसमें। सो गाइज मैंने सेवन इंचेस पे आमोल का मार्किंग करने के बाद इस तरीके से शेप दी है। शेप देने के बाद नीचे से मोरी का मार्क करेंगे। तो यहाँ पे मैं पाँच इंच ले लूँगी मोरी के मार्क पे। तो नीचे से मैं यहाँ पे पाँच इंच पे मार्क करूँ एंड एक स्लैंट सी शेप में इसे शेप दे देंगे अपनी स्लीव्स की एंड इसे कट कर लूँगी स्लीव्स को। सो गाइज़ यहाँ पे हमारी स्लीव्स cutting हो चुकी है, तो हमारी cutting कंप्लीट हो गई है। उसके बाद हम अपने नेक का Design बनाएंगे। तो आपको अस्तर का पार्ट लेना है एंड जितना आपको अपना नेक रखना है वहाँ पे आप मार्किंग करें। छः इंच पे मैंने यहाँ पे मार्किंग करी है और ऊपर से शोल्डर पे ढाई इंच पे मार्क करा है। ढाई इंच पे मार्क करने के बाद मैं इन दोनों मार्क को इस तरीके से एक कर्व शेप में ऐड करो, ड्रॉ करूँगी। ड्रॉ करने के बाद आपको इसे कट कर लेना है। इससे हमारी शर्ट की बहुत ही ब्यूटीफुल सी शेप आती है। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैं इसे कट कर लूँगी। तो नेक हमारा बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल बनेगा एंड बोट नेक में बनेगा ये। उसके बाद आपको यहाँ पे दो इंच एक्स्ट्रा इस तरीके से इसके ऊपर से पट्टी कट कर लेनी है। ये इसलिए कट करनी है जब हम इसमें अपना नेक बनाएंगे इसमें कुछ इस तरीके से, तो यही पट्टी इसमें लग जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से मैं इसे ओपन करूँगी। ओपन करने के बाद इसके ऊपर रखेंगे हम एंड स्टिच कर लेंगे। स्टिच करने के बाद इसे रॉन्ग साइड पे आपको टर्न कर देना है एंड आपका जो ये नेक होगा वो बन के रेडी हो जाएगा। एंड उससे भी ये हमने स्टिच कर लिया है गाइस, ये देख सकते हैं। उससे पहले मैं यहाँ पे कट लगाऊंगी। सो गाइज यहाँ पे मैंने इसे कट लगा दिए हैं। कट लगाने के बाद आपको इसे पूरी पट्टी को इस तरीके से रॉन्ग साइड पे टर्न कर देना है। टर्न करने के बाद इसके ऊपर स्टिच कर लें एंड आयरन से इसे अच्छे से नेक को बैठा लें अच्छे से। सो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने कितने ब्यूटीफुल तरीके से इसे नेक को बना लिया है। उसके बाद आप बैक पार्ट का अस्तर लेंगे, उसमें मैंने यहाँ पे चार इंच की लंबाई ली है एंड ऊपर से मैं डेढ़ इंच का लूँगी यहाँ शोल्डर पे से। डेढ़ इंच का मार्किंग करने के बाद इसको मैं सी शेप में दूंगी, कुछ इस तरीके से ये सी शेप बन जाएगा कर्व शेप में। तो यहाँ पे मैंने ये देने के बाद उसको कट कर लेंगे। तो ये हमारा बैक नेक होगा।
तो आप इसमें डीप रख सकते हैं, वो आपकी चॉइस है, मैं इतना ही रख रही हूँ इसमें। उसके बाद जो हमारा ऊपर का फैब्रिक है उसमें से भी आपको दो इंच एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेना है। जिस तरीके से हमने फ्रंट वाले पार्ट में कट किया था इसी शेप में आपको इसे कट कर लेना है। एंड जिस तरीके से फ्रंट पार्ट बनाया था हमने उसी तरीके से बैक पार्ट को बना लेंगे। इसके ऊपर रखेंगे, स्टिच करेंगे एंड इसे पलट देंगे। तो गाइज़ हमने यहाँ पे देख सकते हैं नेक बना लिया है। अब हम अपना नेट का जो मेन फैब्रिक है उसे इसके ऊपर रखेंगे एंड अच्छे से इसे चिपका लेंगे, मतलब स्टिच कर लेंगे चारों तरफ से इसे। इस नेट को एंड अस्तर को अच्छे से अटैच कर लेना है, आपस में झूलना है आपका। तो यहाँ पे मैंने कर लिया है, नेक मैंने ऐसे ही छोड़ दिया है, इसे अटैच नहीं किया है। उसके बाद मैंने बैक पार्ट को भी नेक बना लिया था एंड इसके ऊपर नेट को अटैच कर लिया है अच्छे से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे इसका नेक कट करेंगे, तो इसे हम फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हम इसमें बोट नेक कट करेंगे। तो बोट नेक के लिए आपको यहाँ पे पाँच इंच पे मार्क करना है। अपनी शर्ट की चौड़ाई जो है वो नेक की पाँच इंच लेनी है और लेंथ जो है वो मैं ढाई इंच लूँगी, कम से कम ही लेनी है इसमें। ढाई इंच का लेने के बाद एक कर्व शेप दे के इसे कट कर लेंगे। एज it is आपको बैक नेक पे भी करना है। इसी पार्ट को मैं बैक नेक पे रखूँगी एंड इसे कट कर लूँगी। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने नेक को कट कर लिया है। उसके बाद मैंने ओरेप पट्टी ली है अपने अस्तर के फैब्रिक की, उसको मैं डबल फोल्ड करूँगी एंड इस पर स्टिच कर लूँगी। स्टिच करने के बाद इसे बैक साइड पे टर्न कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने नॉर्मल तरीके से नेक बना लिया है, जिस तरीके से नेक बनाया जाता है ओरेप पट्टी से। तो यहाँ पे मैंने नेक बना लिया है। बैक पार्ट का भी नेक इसी तरीके से बनाया है मैंने ओरेप पट्टी से। उसके बाद आपको शोल्डर को ज्वाइन कर लेना है इसके। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने शोल्डर को ज्वाइन कर लिया है। ज्वाइन करने के बाद आपको यहाँ पे स्लीव्स अटैच करनी है। तो स्लीव्स इसके ऊपर रखेंगे हम इस तरीके से। रॉन्ग साइड आपकी अंदर की साइड होनी चाहिए एंड बीच में से आपको इस तरीके से स्टिच कर लेना है। दोनों ही स्लीव्स को आपको इसी तरीके से अटैच करना है। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने स्लीव्स को अटैच कर लिया है। उसके बाद आप इसमें साइड की फिटिंग दे दें, जितनी भी आपकी फिटिंग हो उसके अकॉर्डिंग आप इसमें फिटिंग दें। उससे पहले आप अपनी मोरी को मोड़ लें, इस तरीके से डबल फोल्ड कर लें अपनी स्लीव्स की मोरी को। उसके बाद आप इस पर साइड की फिटिंग दें। तो फिटिंग जो है, जो है आपको ट्वेंटी वन इंच की लेंथ पे ही देनी है। तो यहाँ से यहाँ तक आपको सिर्फ लेंथ देनी है। इस चीज़ का ध्यान रखेंगे कि आपकी जो हिप का मार्किंग मैंने जितने पे बताया था उतने पे ही आपको हिप रखना है एंड अच्छे से फिटिंग दे देनी है। तो यहाँ पे मैंने फिटिंग दे दी है गाइस, ये देख सकते हैं। फिटिंग देने के बाद आपको इसके चाक को फोल्ड कर लेना है। चाक अगर आप पे फोल्ड करने नहीं आते हैं तो उसकी भी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोड है, वहाँ से आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से ये देख सकते हैं, आपको चाक को फोल्ड कर लेना है, नीचे से जो है उसे भी फोल्ड कर लेना है कुछ इस तरीके से।
सो गाइज़ ये है मेरा फाइनल लुक। I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। एंड ये पटियाला सूट मैंने बनाया है एंड इसका दुपट्टा भी देख सकते हैं कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। सो गाइज़ I hope आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you for watching, bye bye, see next video, अल्लाह हाफिज़।